विश्व भर में फैली नोवल कोरोना वायरस की बीमारी को मात देने में सरकार की मदद करें। आप सभी से अनुरोध है कि भारत सरकार द्वारा लागू किए गए लॉकडाउन को गंभीरता से फॉलो करें। इसके अधीन आए सभी आदेशों का पालन करें। हम एकजुट होकर ही इस बीमारी को हरा सकते हैं। घर में रहें, स्वस्थ रहें।
नमस्कार, कर्मा आयुर्वेदा के YouTube channel kidney treatment without dialysis में आपका स्वागत है। आप हमारे चैनल पर किडनी की बीमारी और उसके आयुर्वेदिक उपचार से जुड़ी सभी तरह की जानकारी आसानी से पा सकते हैं। हर शनिवार और गुरुवार की तरह हम आज फिर हाजिर हैं आपके सवालों के जवाब लेकर, जहां हम किडनी से जुड़ी आपके सभी सवालों का जवाब देने की कोशिश करते हैं। पिछले हफ्ते हमारे गुरुवार और शनिवार दोनों एपिसोड्स को प्यार देने के लिए धन्यवाद। जैसा हमने आपसे कहा था, अब एक ही वीक में आपके सवालों के जवाब को लेकर हम आएंगे दो बार। हम आपको बता दें, अब से आप चाहें तो आप अपना हमें नंबर कमेंट बॉक्स में लिख कर दे सकते हैं। हमारे एक्सपर्ट्स खुद आपसे जुड़ने का प्रयास करेंगे। इससे पहले हम आज के सवाल के जवाब शुरू करें, आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और सारी जानकारी आसानी से पाने के लिए बेल आइकन को ज़रूर दबाएं। आज का पहला सवाल है निर्भय कुमार जी का। उनका सवाल है, क्या किडनी रोगी soybean की सब्जी खा सकते हैं? निर्भय जी, सवाल पूछने के लिए धन्यवाद। हाँ, आप soybean की सब्जी का सेवन कर सकते हैं, लेकिन हफ्ते में एक बार, अधिक नहीं। आपको कम मात्रा में इसका सेवन करना चाहिए। soybean के अतिरिक्त फिर किसी और अधिक प्रोटीन वाली सब्जी का सेवन ना करें। हफ्ते में एक बार करीब 25 ग्राम soybean की सब्जी आपके लिए पर्याप्त है। साथ ही आपको बता दें, अगर आपका Dialysis चल रहा है तो आप इसे Dialysis के दिन खा सकते हैं, लेकिन सिर्फ Dialysis वाले दिन ही खाएं, क्योंकि उस दिन आपके शरीर से आपका प्रोटीन Dialysis से बाहर निकल जाता है और आपको उसकी पूरी के लिए प्रोटीन से पर्याप्त भोजन चाहिए। दूसरा सवाल है नवीन वियगस जी का। सवाल है, क्या किडनी रोगी जैक फ्रूट का सेवन कर सकते हैं? नवीन जी, यूं तो जैक फ्रूट स्वादिष्ट और फायदेमंद फल माना जाता है, लेकिन किडनी की बीमारी में आपको इसका सेवन नहीं करना चाहिए। इसका मुख्य कारण है इस फल में पोटेशियम की आधी मात्रा। साथ ही इसके कुछ गुण शरीर में एलर्जी का कारण बन सकते हैं, इसीलिए किसी भी अस्वस्थ व्यक्ति को इसका सेवन नहीं करना चाहिए। चलिए चलते हैं तीसरे सवाल की ओर। सवाल है, क्या किडनी रोगी अंगूर का सेवन कर सकते हैं? ये सवाल देगलाल महतो जी ने किया है। महतो जी, आपको किडनी की बीमारी में अंगूर का सेवन नहीं करना चाहिए, क्योंकि अंगूर खट्टे होते हैं। आप इसकी जगह तरबूज का सेवन कर सकते हैं। तरबूज को सिर्फ 50 ग्राम मात्रा में ही लें। अगला सवाल है शुभ कुमार सिंह जी का। सवाल है, क्या किडनी की बीमारी में रोगी नमक के स्थान पर काले नमक का इस्तेमाल कर सकते हैं? जी हाँ, आप ब्लैक पेपर का इस्तेमाल ज़रूर कर सकते हैं और इसके लिए आपको नमक को रिप्लेस करने की ज़रूरत नहीं है। आप साधारण नमक की जगह पर सेंधा नमक का इस्तेमाल करें और हाँ, बहुत कम मात्रा में काली मिर्च का यूज़ करें।
और अब आज का आखिरी सवाल, ये सवाल हमसे किया है तोरल ओडेद्रा जी ने। सवाल है, क्या किडनी रोगी गुड़ का सेवन कर सकते हैं? बहुत कम मात्रा में गुड़ का सेवन किया जा सकता है, वो भी सिर्फ तब जब आपको पहले से डायबिटीज़ नहीं है। आप गुड़ की सेवैयां बनाकर भी खा सकते हैं, लेकिन कभी-कभार ही। गुड़ 5 ग्राम से ज़्यादा इस्तेमाल ना करें, करीब 10 दिन में एक बार इससे बना व्यंजन आप खा सकते हैं। तो ये थे आज के ज़रूरी सवाल। आशा है आपको अपने सभी सवालों के जवाब मिल गए होंगे। अगले हफ्ते हम फिर हाजिर होंगे नए सवालों के साथ। तब तक आप स्वस्थ रहिए, अपने घरों में रहिए और स्वस्थ रहिए। आयुर्वेदिक जीवन शैली अपनाइए, योग करिए, एक अच्छा पौष्टिक आहार लीजिए। अगर आप या आपका कोई भी परिजन किडनी की बीमारी से पीड़ित है तो कर्मा आयुर्वेदा से संपर्क करें और पाएं किडनी से जुड़ी हर समस्या का हल। कर्मा आयुर्वेदा का पता और हेल्पलाइन नंबर आपकी स्क्रीन पर मौजूद है। किसी भी जानकारी के लिए आप दिए गए नंबर्स पर कॉल कर सकते हैं और हमारे एक्सपर्ट्स की राय ले सकते हैं। आशा है कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर हाँ तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। अगर वीडियो से जुड़ा कोई भी सवाल या सजेशन हो तो आप कमेंट बॉक्स में लिखकर हमें ज़रूर बताएं। आपके सभी कमेंट्स हमारे लिए प्रेरणा का स्रोत हैं। ऐसी ही ज़रूरी जानकारी से भरपूर वीडियो लेकर अगले गुरुवार फिर हाजिर होंगे, क्योंकि अब वीक एक होगा लेकिन सवाल जवाब का सिलसिला दो बार होगा। तब तक के लिए आप स्वस्थ रहें और खुश रहें। इस वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद।